के ऊपर लाठीचार्ज के बाद लगातार विरोध बढ़ता जा रहा है। अभी हम खड़े हैं हांसी चंडीगढ़ रोड के ऊपर, जहां पर किसानों ने जाम लगा दिया। जी हां, हांसी चंडीगढ़ रोड की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आ, किसानों के द्वारा जाम लगा दिया गया। इनका कहना है कि तीनों काले कानून वापस होने चाहिए और जिस प्रकार से हिसार के अंदर बर्बरतापूर्वक किसानों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया है, आंसू गैस के गोले दागे गए हैं, उसका विरोध अभी से पहले हरियाणा में शुरू हो गया है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं हिसार के हांसी चंडीगढ़ रोड की। जी हाँ, जहां पर किसानों ने जाम लगा दिया है। काफी लंबा जाम यहां पर देखने को मिल रहा है। जहां तक हमारे कैमरे की नजर जा रही है वहां तक जाम लगा हुआ है। दोनों तरफ रोड के दोनों तरफ जाम यहां पर देखने को मिल रहा है। इनका कहना है कि जो किसान बिल्कुल शांतिप्रिय तरीके से अपना आंदोलन कर रहे थे, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का विरोध कर रहे थे, उनके ऊपर जो लाठीचार्ज किया गया है, उनको जो गिरफ्तार किया गया है, उनको जो हिरासत में लिया गया है, वो बिल्कुल गलत है। उसी का विरोध करते हुए ये किसान यहाँ पर अब जाम लगाए बैठे हैं। क्या कुछ कहना है इन किसानों का, इन्हीं की जुबानी हम जानने की कोशिश करेंगे। और क्या वजह है, किस मुद्दे को लेकर ये जाम लगाए गए?
राम राम जी सारे ने। पहले तो भाई भाई आज हम बैठे हैं, मुख्यमंत्री हिसार में आया था एक कोरोना का अस्पताल का उद्घाटन करने खातर, और वो रात ना आके बैठ गया, टाइम बता दिया दो बजे का। किसान अपना विरोध कर रहे थे किसान मोर्चा का आह्वान पे, अगर भाई bjp का जेजेपी का कोई मानस आओगा तो हम उसका विरोध करांगे। लेकिन वह जब शांति का विरोध करने लाग रहे थे, उसका खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, तो भाई खाली थे मजदूर भी और खाली थे किसान भी। उनको ऊपर इन रबड़ की गोली भी चलाई और आंसू गैस के गोले भी छोड़े, उनका बहुत तो चोट मारी। और इस तरह के लिए एक और खास बात थी कि जो चढ़ाई करने वाले मजदूर थे ना, जो लाग रहे थे काम पे, वह पिट्टे बेचारे बजा बजा के। अरे मारे गड़े तो आदमी चोट लाग रही किसाना के, और भाई सैकड़ों की तादाद में बालक जो है ना किसान गिरफ्तार कर रखे हैं। जब तक ये इन्हें रिहा नहीं करेंगे ना, इतना ये धरने हर एक गांव गले नुए लावांगे और ना धरना ने खोलन दिया। यह हमारी मांग से जितने गिरफ्तार से उनने तो रिहा करो, और जितने चोट लगी से उनने जो है ना उनका इलाज कराओ सरकार। और इन काले कानून ने वापिस ले लो, नहीं तो भाई आज मारी घनी है तो माता के और ताई चाचियां कर छोटे छोटे बेटियां के भी चोट लगी है। ये भी नहीं यह बता दें, इन आलियां ने भी काट के सड़क के ऊपर ले ले पिटांगे, छोटा को नहीं भाई। आखिरी आली से
हिसार के अंदर जिस प्रकार से आज लाठीचार्ज हुआ है, जिस प्रकार से आज आंसू गैस के गोले दागे गए हैं, उसमें ऐसा भी आरोप लग रहा है कि किसानों ने पहले शुरुआत की।
आपके दौरे सारे वीडियो पाए जाएंगे भाई, मारा वो तो गाइड पाओगे, आप दौरे सारे पाओगे, क्योंकि आप तो इतने शाणे से पत्रकार छाता पर चढ़ चढ़ के पल्ला वीडियो बनाने लायक जे हैं। मारी क्यों कहेड़ी मानो का हमने कोई नहीं करी, तारे जोड़ से सच्ची वीडियो है ना उनने बताया दो, तुम देख के हमने बता दियो शुरुआत किसने करी।
जब हमारी शुरुआत हो रही होगी ना किसानों की, माफी मांगा के समाज में खड़े होके, इतने दिन तक छह महीने तो बैठे किसी का लड़बात करी न, बता दो करियो तो कहीं को नहीं शरारत करी ना, आज क्यों करे थे, आज भी नहीं करी। जो तो आरोप सही इनका, ये तो पल्ला भी नू कहते किसाना ने जो है घर फूक दिए और ओड़ा दुकान लूट दी। एक दुकानदार खड़ा हो गया दिल्ली का, नू कहते भाई मेरी दुकान लूट ली। ओड़ा भी तो भंडारा चलाने लाग रहे, ओड़े के मजदूर कितने बेचारे वो ओड़े रोटी खा के जाए। किसान ने किसकी दुकान लूट ली रहे और किसान ने किस पर ईंट मार दी? वीडियो दिखाऊं, फोटो दिखाऊं जिसमें पुलिस वाले डंड बोले रहे हैं ईंट ईंट मारने लाग रहे, वीडियो से तो वह झूठी से सच्ची से अकपल्ला की बना के ले रखी है। गंगा में लाश आने लाग रही और वह राणोत नू कहे बोले ये तो ब्राजील का वीडियो है, ये तो नाइजीरिया की लाश आवे से। ये हिंदुस्तान वाले तो हिंदुस्तान ने कौन मानते, नाइजीरिया के ब्राजील के बतावे से। कफन चोरन लाग रहे bjp वाले यूपी में, और उनका एक एमएलए कहे बोले इन कफन चोरनिया ने रिहा कर दो। ये तो इस डाल क्या साथी सर है।
मनोहर लाल खट्टर का तो यह भी कहना है कि कोरोना काल है, विरोध नहीं करना चाहिए, शांतिप्रिय तरीके से अपने घरों में रहना चाहिए, बीमारी बहुत ज़्यादा खतरनाक है।
बिल्कुल सही बात से भाई, हम इस बात ना मानना कोरोना है। एक तो यो उदाहरण देख लो, वो उड़े दिल्ली में टिकरी पे, गाजीपुर पे, सिंघू पे, साजा बॉर्डर पे लाखों में बैठे हैं। ओड़े किसी का जब कोरोना हो रहा और वो सारे तो ताश खेले हैं, सारे एक होका बीस बीस आदमी होका पिए, किसी का कोरोना को नहीं। याड़े बिजली क्यों कर पड़ रही है? फिर चलो हमने मान ली महामारी से, हमारे वैज्ञानिका ने वैक्सीन बना दी भाई, डॉक्टर मेहनत करने लाग रहे, हमारी नर्स वे भी खूब काम करे से। हम इस बात ने भी मानना, जो अस्पताल कोरोना का बनाया, जब आप एक गांव में ब्याह के ऊपर तो पच्चीस आदमी इकट्ठे को नहीं होने दे, लुगाई दिन में टाइम पास कर ले सत्संग करके वो सत्संग बंद है, और आठ हजार आदमी खट्टर साहब इकट्ठे करके उद्घाटन करे, क्या तरह ओड़ा कोरोना को नहीं होता। या बंगाल में लाखा की रैली करे तो ओड़ा कोरोना को नहीं होता। आड़े पचास आदमी इकट्ठे हो या शांतिपुरी जावे तो इनमें ये कोरोना फैला क्या हुए है।
जी बिल्कुल, देखिए किसानों के अंदर लगातार विरोध यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इनका कहना है कि किसान बिल्कुल शांतिप्रिय तरीके से अपना आंदोलन कर रहे थे और जैसे ही वो अपना विरोध जता रहे थे तो उनके ऊपर पुलिस के ही अधिकारियों ने, कर्मचारियों ने लाठीचार्ज किया है। किसानों का कोई दोष नहीं है। इनका यह भी साफ तौर से कहना है जब तक किसानों को रिहा नहीं किया जाएगा तब तक किसी भी हाल में अब ये जाम नहीं खोलेंगे। और भी काफ़ी सारे किसान हमारे साथ मौजूद है, गाँव के सरपंच भी मौजूद है। क्या कहना चाहेंगे सरपंच साहब?
देखिए, आज जो विरोध प्रदर्शन के अंदर गांव के हमारे गए हुए थे और पंद्रह सोलह के करीब गिरफ्तार कर लिए गए हैं। हमारा ट्रैक्टर था, ट्राली थी, उसको भी थाने के अंदर कर लिया गया है। जब तक उनको गिरफ्तार, उनको रिहा नहीं किया जाएगा तब तक हम ये जाम ही नहीं खोलेंगे। गांव सारा एक है, सारा गांव उठ के रोड पे आ चुके हैं।
और अगर उसके बावजूद भी आपकी मांग नहीं मानी जाती तो?
उसके बाद नहीं मांगी जाती तो आंदोलन हमारा जारी है, किसानों के साथ है।
जाम कौन खोला भाई?
लेंगे। देखिए, लगातार किसानों का यही कहना है कि भले ही हमें कुछ भी करना पड़े, लेकिन किसी भी हाल में हम अपना आंदोलन वापस नहीं लेंगे। कुछ और भी किसान हमारे साथ मौजूद है। भाई साहब, किस तरह से देखते हैं आज के हालात को?
भाई गांव में प्रशासन बढ़ गया, बिंडे मारा है, सीधी बात है। हाँ, चाहे कुछ हो जियो, हमने तो नाश करना है। मारा करे दिया, हमारे बच्चे पकड़ गए, एक दिन घर करना है। इनकी बहु फंस जियो, पेटी फंस जियो, जोर मारे हैं डंडे मारे चाची ताइयां गए नुए मारेंगे भाई हम तो। बस यही कहना है भाई, बस ठीक।
ये आ, किसान अभी भी इसी बात को लेकर अड़िग हैं कि उनका आज कोई कसूर नहीं था और उनको बेवजह तंग करने की कोशिश की गई। सतरोल खाप के जो प्रधान है वो भी यहाँ पर इन किसानों का समर्थन करने के लिए पहुँचे हुए हैं। हालांकि पहले भी लगातार इनकी तरफ से ऐलान किया जाता रहा है कि वो किसानों के साथ और कंधे से कंधा मिलाकर उनका आने वाले समय में भी साथ देंगे। प्रधान साहब, जो घटनाक्रम आज हुआ, किस तरह से देखते हैं इसको?
ये बहुत बुरी तरह से सरकार अपना तानाशाही रवैया अपना रही है। ये कोरोना का बहाना बना रही है, बीमारी का मतलब वो बहाना बना रही है, लेकिन आप जलसे जुलूस लोगों के बीच में लोगों ने इकट्ठे करने ला रही है। जवान कितने लग तुम्हारे जवान इकट्ठे हैं, कितनी पब्लिक इकट्ठी हो है, क्यों आवे हो? मतलब जब जनता उसका विरोध कर रही है। सीएम हो या मंत्री हो, जब इतने इसका फैसला नहीं हुआ, जब उसका इतने विरोध करते रहेंगे और विरोध करेंगे तो लोग भी इकट्ठे होंगे। तो ये ठीकरी बॉर्डर पर लोग बैठे हैं और भी बैठे हैं। जिस तरह हमारे बच्चे इतनी राह नहीं करे जाएंगे, इस तरह ये जाम नहीं खुलेगा। ये मतलब पूरी खाप में और कई खापों में फैल जाएगा। मतलब ये रोड जाम एक नहीं अनेक हो जाएंगे।
जी बिल्कुल, एक रोड जाम नहीं बल्कि अनेक रोड जाम हो जाएंगे। हम आपको बता दें कि किसानों की तरफ से पहले ही ऐलान कर दिया गया था कि वो हर हाल में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का हिसार दौरे का विरोध करेंगे और विरोध की तस्वीरें आज पूरे हिसार में देखने को भी मिली थी। और जैसे ही किसानों को पता चला था कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पहुंचने वाले हैं तो तुरंत अलग-अलग इलाकों से, अलग-अलग गांव से, अलग-अलग टोल से होते हुए हजारों की संख्या में किसान जो है वो हिसार के अंदर पहुंच गए थे और अलग-अलग नाके तोड़ते हुए, अलग-अलग बैरियर क्रॉस करते हुए वो विरोध कर रहे थे। उसी दौरान जिस प्रकार से किसानों की संख्या बढ़ती जा रही थी, वैसे ही पुलिस की संख्या भी काफ़ी बढ़ा दी गई थी और पुलिस की संख्या बढ़ाते हुए वो आगे बढ़ रहे थे। हालांकि ये देखिए जाम लगा हुआ, हांसी चंडीगढ़ रोड पर जाम लगा हुआ, लेकिन एम्बुलेंस के लिए विशेष व्यवस्था यहाँ पर रखी गई है। कोई भी मरीज अगर आता जाता है तो उसको जाने दिया जा रहा है, उसके अलावा किसी भी साधन को आने जाने की कोई अनुमति नहीं है। किसी भी साधन को यहाँ से नहीं जाने दिया जा रहा है। लेकिन जो पेशेंट है, कोविड से संबंधित अगर कोई भी मरीज है या उसके परिजन है तो उनको जाने दिया जा रहा है। और साथ में जो ये गाड़ी अभी जाने दी जा रही है ये डिलीवरी पेशेंट है, डिलीवरी इस महिला की होनी है तो इसलिए इस गाड़ी को भी जाने दिया जा रहा है। लगातार तस्वीरें हम आपको Bindas Haryana की स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और जो विरोध है वो विरोध लगातार बढ़ता जा रहा है। हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, इन तस्वीरों को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना लंबा जाम यहाँ पर लगा हुआ है। जहाँ तक हमारे कैमरे की नज़र जा रही है वहाँ तक सिर्फ और सिर्फ साधन ही साधन यहाँ पर खड़े नजर आ रहे हैं। जिस प्रकार से हिसार के अंदर किसानों के ऊपर लाठीचार्ज हुआ, अनेक किसानों को चोट लगी है, अनेक किसान घायल हुए हैं और 200 के करीब, ऐसा बताया जा रहा है कि 200 के करीब जो किसान हैं उनको हिरासत में लिया गया है। और अब ये जो घटनाक्रम है वो पूरी तरह आग की तरह फैलता हुआ नजर आ रहा है। अलग अलग जगहों पर रोड जाम की सूचनाएं मिल रही है, अलग अलग जगहों पर किसान लामबंद होते हुए नजर आ रहे हैं। इनका कहना है कि जब तक उनकी मांग पूरी नहीं होगी, जब तक किसानों को नहीं छोड़ा जाएगा, तब तक किसी भी हाल में वो अब जाम नहीं खोलेंगे। लगातार विरोध की तस्वीरें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। गुरनाम सिंह चढूनी जो कि किसान नेता है वो भी किसानों के बीच में पहुंचने वाले हैं। उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि जब तक इस प्रकार से किसानों के ऊपर अत्याचार किया जाता रहेगा तब तक उनका विरोध जारी रहेगा। लगातार तस्वीरें हम आपको हांसी चंडीगढ़ रोड की दिखा रहे हैं। काफ़ी सारे लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। भाई साहब, किस तरह से देखते हैं इस आंदोलन को और साथ में रोड जाम को?
भाई साहब हमने देखा है वहाँ हिसार में लाठी चार्ज कराया, लेडीज में भी करा, उनकी टांग तोड़ दी, उनके सिर फोड़ दिए। ये तो बता पुलिस वाले में भी तो किसी के भाई बंधु होंगे, में भी तो किसी की माँ होंगी। ये पुलिस वाले ने वहाँ लाठी चार्ज करके उनकी टांग तोड़ दी, बाँह तोड़ दी, वो बढ़िया काम करे गए हैं।
टेररिस्ट थोड़ी थे यार वो, वो टेररिस्ट थोड़ी थे, वो इसी देश के थे, उनकी मांगे पूरी करो, ठीक है ना।
ईब नु बताई भी ना जाम लगा रखा, हम इसमें खड़े जाम में, तड़की के भूखे भी हैं, प्यासे भी हैं, इब खट्टर का क्या होगा हैं?
ये
ये भी तो उसने सोचनी चाहिए जी देश खातर तो कोरोना हो रहा, वो फिर बैठोगी प्रयोग करदा, रैली करदा, फिर के के करेंगे इसका बता, के करेंगे?
बिल्कुल दोहरा चेहरा यहाँ पर देखने को मिल रहा है, दोहरा मापदंड, बिल्कुल दोहरा मापदंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ऐसा लोगों का कहना कि एक तरफ तो कोरोना की बात कही जाती है, कोरोना के चलते धारा 144 लगाई गई है, लॉकडाउन लगाया गया है, लेकिन जिस प्रकार से हरियाणा के मुख्यमंत्री अलग अलग जगहों पर अपना कार्यक्रम करते हुए नजर आ रहे हैं, अलग अलग जिलों के अंदर वो कोविड को लेकर व्यवस्था करते हुए नजर आ रहे हैं, उसको लेकर किसानों का आरोप यहाँ पर बरकरार है। उनका कहना है कि ऐसे ही दोहरे मापदंड, दोहरा जो नियम है वो नहीं होना चाहिए। लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस प्रकार से किसानों का जो विरोध है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लगातार किसानों की संख्या बढ़ती जा रही है। इनका कहना है कि जब तक आज हिसार के अंदर जो किसानों को गिरफ्तार किया है उनको जब तक नहीं छोड़ा जाएगा तब तक किसी भी हाल में वो जाम नहीं खोलेंगे और आने वाले समय में भी आंदोलन को और तेज करेंगे। ये देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं हांसी चंडीगढ़ रोड की। ये हांसी चंडीगढ़ रोड की सीधी तस्वीरें हैं जहां पर काफ़ी लंबा, कई किलोमीटर लंबा यहां पर जाम लगा हुआ है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, लगातार पल पल की अपडेट से हम आपको रूबरू करवा रहे हैं। इन तस्वीरों को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसानों ने किस प्रकार से हांसी चंडीगढ़ रोड पर जाम लगाया हुआ और उनका विरोध लगातार यहां पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इनका कहना है कि हिसार के अंदर जब किसान शांतिप्रिय तरीके से अपना प्रदर्शन कर रहे थे, अपना विरोध जता रहे थे, तो उनके ऊपर बेवजह आक्रमण किया गया है। लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आ, क्या कुछ कहना चाहेंगे किसान आंदोलन को लेकर? आपको क्या लगता है किसानों के ऊपर जो लाठीचार्ज किया गया वो सही है?
जी ये सब गलत है, किसानों के ऊपर लाठीचार्ज गया। अगर कोरोना की बीमारी फैल रही है तो खट्टर साहब को क्यों बुला रहे रिबन काटने के लिए? वैसे फजूल का खर्चा है, वैसे किसान भड़क रहे हैं तीन काले कानूनों के बारे में, फिर भी सरकार गुमराह करके वहाँ खट्टर साहब को बुला रहे, क्यों बुला रहे हैं? सरकार वैसे ही आंदोलन में जमींदार परेशान है सरकार से, सरकार को फिर भी नहीं समझ आ रही, बार बार आंदोलन करवा रहे हैं, क्यों करवा रही सरकार? यहाँ सरकार को पब्लिक चाहती नहीं, सरकार को बीच में ही तोड़ने की सो रही है। ये भी जेजेपी को अभी गठबंधन तोड़वाने के सोच रहे जमींदार, फिर भी सरकार गुमराह करके लोगों को भड़का रही है एक दूसरे से आपस में। ये सब गलत कर रही है सरकार। सरकार ने इसका कदम सोच समझ कर उठाना चाहिए बिल्कुल।
और आपको क्या लगता है किसानों के ऊपर जो लाठीचार्ज हुआ है हिसार में?
किसानों के ऊपर लाठीचार्ज किया वो गलत किया, इसका आंदोलन बैठकर सुलझाना चाहिए सरकार ने। उनको भी सर किसान भड़क रहे हैं, भड़के कुछ भी कर सके हैं।
जी बिल्कुल, किसान भड़के हुए हैं और भड़के हुए किसान कुछ भी कर सकते हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं हांसी चंडीगढ़ रोड की, जहां पर आ, किसानों ने विरोध जताना शुरू कर दिया है। आ, जैसे ही किसानों को पता चला कि हिसार के अंदर जब किसान शांतिप्रिय तरीके से अपना आंदोलन कर रहे थे, अपना विरोध जता रहे थे, तो उनके ऊपर लाठीचार्ज कर दिया गया है। उनके ऊपर आंसू गैस के गोले दागे गए हैं। काफ़ी सारे किसानों को चोटें आई हैं और 200 के, के करीब जो किसान हैं उनको हिरासत में ले लिया गया है। अब किसानों को छुड़वाने के लिए और साथ ही साथ जो व्यवहार किसानों के साथ किया गया है, जिस प्रकार से किसान नेताओं की तरफ से, किसानों की तरफ से आरोप लगाए जा रहे हैं, उसको लेकर विरोध लगातार यहां पर देखने को मिल रहा है। अलग अलग जगहों की तस्वीरें आ रही हैं, अलग अलग जगहों पर किसान अपनी प्रतिक्रिया दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि किसानों के ऊपर जिस प्रकार से लाठीचार्ज किया है वो बहुत ही निंदनीय है। ये देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आप हमारे Bindas Haryana की डबल फ्रेम की स्क्रीन में देख सकते हैं कि एक तरफ किसानों के विरोध में जाम लगने शुरू हो गए हैं। वहीं दूसरी तरफ किसानों के ऊपर किस प्रकार से पुलिस के जो कर्मचारी है उन्होंने लाठीचार्ज किया था, किस प्रकार से उन्होंने पत्थरबाजी की थी, ये तस्वीरें आप देख सकते हैं Bindas Haryana की स्क्रीन पर। इन तस्वीरों को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आखिरकार हिसार के अंदर आज किसानों और जवानों के बीच में किस प्रकार का मंजर रहा होगा। हर कोई पहले ही इस बात को लेकर काफ़ी चिंतित था कि कहीं नेताओं के चक्कर में किसान और जवान आमने सामने ना हो जाए, और वैसा ही आज हिसार के अंदर देखने को मिला। जैसे ही हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की सूचना किसानों को लगी तो वो अलग-अलग इलाकों से इकट्ठे होकर हिसार की ओर भारी संख्या में पहुंचने शुरू हो गए और उसके बाद लगातार बैरिकेड तोड़ते हुए जब वो हिसार की तरफ मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के कार्यक्रम की तरफ बढ़ रहे थे तो उनके ऊपर लाठी चार्ज किया गया और आंसू गैस के गोले भी दागने पड़े। और उसके बाद क्या कुछ हुआ वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और किस प्रकार से अब हरियाणा में माहौल बदलता हुआ यहाँ पर एक बार फिर किसान आंदोलन यहाँ पर चिंगारी लेता हुआ नजर आ रहा है। एक बात तो तय है कि नेता आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन अगर समस्याओं का सामना होता है, अगर किसी को मुसीबत होती है, परेशानी होती है, तो वो सिर्फ जवानों और किसानों को। लगातार Bindas Haryana की खबरें हम दिखा रहे हैं, Bindas Haryana के माध्यम से पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और आइए अब और भी खबरें आपको रूबरू करवाते हैं, किस नेता ने क्या कुछ कहा है, उन्हीं की जुबानी हम आपको सुनवाते हैं।